दोस्तों अभी तक के T20 क्रिकेट के इतिहास में कई ऐसे बल्लेबाज हुए जिन्होंने विस्फोटक पारियां खेली इस फॉर्मैट में बल्लेबाज ताबड तोड चोके छक्के लगाते हैं और कम गैंदों पर ही जादा से जादा रन बनाने की कोसिस करते हैं यही वज़े है कि फैंस T20 क्रिकेट को काफी पसंद करते हैं उन्हें T20 फॉर्मैट में काफी ज़्यादा बाउंडरी देखने को मिलती है और उनका पूरा मनोरंजन होता है T20 में तेजी से दन बनाने के लिए बल्लेबाज छको चोको पर ज़्यादा विस्वास रखते हैं इसलिए वो खूब छक्के लगाने की कोसिस करते हैं T20 फॉर्मैट में भी कई बल्लेबाजों ने काफी छक्के लगाए है तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में अज हम आपको तीन भारती बल्लेबाजों के बारे में बताएंगे जिन्होंने T20 फॉर्मैट में सबसे ज़्यादा छक्क लगाए हैं दोस्तों अगर आपने भी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दें विराट कोहली इस लिश्ट में तीसरे नमबर पर भारती क्रिकेट टीम के पूरु कप्ता मुकाबले खेले और इस दोरान 20 छक्के लगाए हैं विराट कोहली ने अभी तक टीटवन्टी वर्ल्ड कप में कुल 845 रन बनाए और उनका स्ट्राइक रेट 129.60 का रहा रोहित सर्मा भारती टीम के कप्तान रोहित सर्मा 2007 में टीटवन्टी वर्ल्ड कप जीतने वाली भ रोहित सर्मा ने 31 छक्के लगाए रोहित सर्मा ने टीटवन्टी वर्ल्ड कप में 847 रन बनाए और इस दोरान उनका स्ट्राइक रेट 131.52 का रहा युरास सिंग 2007 में जब भारती टीम ने टीटवन्टी वर्ल्ड कप का खिता जीता था तो युरास सिंग का योगदान उस गेंदों पर 6 छक्कों के लिए जाना जाता है युरास सिंग टीटवन्टी वर्ल्ड कप में भारत की तरफ से सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले बल्ले बाज हैं 2007 से 2016 तक भारत के लिए टीटवन्टी वर्ल्ड कप में कुल 31 मुकाबले उन्होंने खेले और इस दोरा 33 छक्के लगाए इन 33 में से उनके ज्यादतर छक्के 2007 के वर्ल्ड कप में आये थे